जब realme ने इंडिया में realme buds air launch किया था तो बहुत लोगों को पसंद आता है। मैंने खुद खरीद के बहुत सारी वीडियोस बनाए थे इसके ऊपर। मेरे को इसका इंप्लीमेंटेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और साथ ही साथ इसमें जो क्विक पेयरिंग मिल जाता है वो डेफिनेटली बहुत अच्छा लगा था। प्रॉब्लम यहाँ पे आता है कि इसमें ना बहुत सारा क्वालिटी कंट्रोल इश्यूज देखने को मिल जाता था। किसी का बैटरी लाइफ बढ़िया काम नहीं कर रहा था, किसी का बैटरी चार्ज करने में 6-7 घंटे लग रहे थे। यस, मेरे पास बहुत सारे ऐसे भी कमेंट्स आए थे, किसी का LED जलता जा रहा है, किसी का LED काम नहीं कर रहा है। तो बहुत सारा क्वालिटी कंट्रोल इश्यूज था इसमें। अगर आप इसके फ्लिपकार्ट रेटिंग्स भी देखोगे तो बहुत सारे 1 स्टार रेटिंग्स मिल जाता है, बहुत सारे 2 स्टार रेटिंग्स भी मिल जाता है। एक और साइड लोग ये भी बता रहे थे कि थोड़ा pricing कम हो सकता था, वायरलेस चार्जिंग ज़रूरत नहीं था या टाइप सी की ज़रूरत नहीं थी, पर pricing थोड़ा कम कर देते। आप सबके लिए गुड न्यूज़ बता देता हूँ, Realme Buds Air Neo confirm हो चुका है, इनके वेबसाइट पे भी आ चुका है और जब Realme Smart TV का इवेंट होने वाला है उसी इवेंट में लॉन्च होगा। इस वीडियो में इसके pricing के बारे में बात करेंगे और क्या क्या फीचर्स इसमें मिसिंग है जो Realme Buds Air में मिल जाता है, जिस वजह से आपको pricing थोड़ा सा कम मिल जाता है। तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड subscribe, Instagram और ट्विटर पे भी फॉलो कर लेना। वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी में जो डिफरेंसेस है उसके बारे में बता देता हूँ। अगर आप Realme Buds Air के टिप को देखोगे तो उसमें एक क्रोम रिंग आपको देखने को मिल जाता था, तो सेम क्रोम रिंग जो है Realme Buds Air Neo में मिसिंग है। तो इसका जो लुक है मेरे हिसाब से थोड़ा सा क्लीन लुक देखने को मिल जाता है। और अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो buds air में आपको ENC मिल जाता था, एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन, जो कॉलिंग के टाइम पे एक्टिवेट होता था। तो उसके लिए एक माइक इस साइड पे होता था, तो वो माइक भी इसमें मिसिंग है। तो मेरे को कहीं ना कहीं लगता है कि इसमें आपको ENC देखने को नहीं मिलेगा कॉलिंग के वक्त। और अगर बात करें कलर ऑप्शंस की तो ये आपको मिल जाता है रेड कलर में, ग्रीन कलर में, व्हाइट कलर में। ड्राइवर साइज में भी थोड़ा सा चेंजेस किया गया है। इसमें आपको 13 मिलीमीटर का ड्राइवर देखने को मिल जाता है। कंपैरिजन के लिए बता देता हूँ, Realme Buds Air जो आपको 4000 रुपए में मिलता है उसमें आपको 12 मिलीमीटर का ड्राइवर देखने को मिल जाता है। तो अपग्रेडेशन हुआ है, देखते हैं कि क्वालिटी में कितना डिफरेंस ला पाता है। सैडली बैटरी लाइफ आपको सेम मिल जाता है, जैसे 17 आवर्स का बैकअप आपको केस में मिल जाता था buds air में, सेम इसमें भी मिल जाता है। और एक एक बड्स में, इंडिविजुअल बड्स में आपको 3 आवर्स का बैटरी लाइफ मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से बैटरी लाइफ वैसे ही कम था उसमें, और इसे हल्का सा चेंज कर सकते थे, थोड़ा सा बढ़ा सकते थे मिली एम्पेयर्स, थोड़ा सा वेट हो जाता, क्योंकि buds air जो है काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट था, थोड़ा सा वेट बढ़ा देते हल्का सा इन ग्राम्स, पर बैटरी लाइफ थोड़ा सा एक्स्ट्रा देना चाहिए था, ये मेरा ओपिनियन है। इसमें आपको ब्लूटूथ 5.0 भी मिल जाता है। खुशी की बात यह है कि इसमें भी आपको लो लेटेंसी मोड मिल जाता है और कंपनी का प्रॉमिस ये है कि 50% lower latency than normal mode, जो कि मेरे को प्लस पॉइंट लगता है। अगर बात करें इसकी बाकी फीचर्स की तो इसमें आपको गूगल फास्ट पेयर भी मिल जाता है, Realme link app के साथ भी आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। pricing के बारे में बात कर लेते हैं। pricing मेरे को लगता है कि इसका प्राइस होगा 3000 रुपये से शुरू, मतलब 2999 कर देंगे ये, क्योंकि इसमें आपको वायरलेस चार्जिंग भी देखने को नहीं मिलता, साथ ही साथ टाइप सी भी लोग बता रहे हैं कि नहीं देखने को होगा।
आप क्या वायरलेस चार्जिंग को मिस कर रहे थे realme buds air में, ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में, क्योंकि जितने का realme buds air मिलता है उसके आधे प्राइस का तो यार लगभग एक गुड वायरलेस चार्जर मिलेगा देखने को। तो मेरे को नहीं लगता कि एक ऐसा फीचर है जो लोग मिस करेंगे स्पेसिफिकली। हाँ, टाइप सी फीचर को लोग मिस कर सकते हैं। मेरा ओपिनियन ये है कि काफ़ी अच्छा डिसीजन है realme की तरफ से। जो लोग realme buds air नहीं खरीद पा रहे थे प्राइसिंग के हिसाब से, या जिन्हें लगता था कि वायरलेस चार्जिंग जैसे फीचर्स नहीं चाहिए, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। पर मैं ज़रूर कहूँगा प्लीज़ वेट करना रिव्यूज़ के लिए। बहुत सारे रिव्यूअर्स हैं जिनके पास पहले पहुँच जाता है रिव्यू यूनिट, या हमारे रिव्यू के लिए भी वेट कर सकते हैं। आप चाहते हो कि हम इसका रिव्यू करें तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। ये पॉइंट मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि realme buds air में बहुत ज़्यादा इश्यूज था और ये इसका चीपर वेरिएंट है। मैं तो बिल्कुल भी नहीं चाहता कि इसमें इश्यूज हो, पर अगर बाई चांस इश्यूज हो गया तो आप रिफंड भी नहीं ले सकते, रिप्लेसमेंट का भी पंगा चल रहा है लॉकडाउन में। अगर आपको पता है फ्लिपकार्ट या अमेजोन का रूल्स क्या है, तो वो रिफंड नहीं कर रहे हैं मेरे हिसाब से, रिप्लेसमेंट कर रहे हैं या उसका भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है, जो भी सीन्स है, तो ये ध्यान पे रखना। वीडियो पसंद आया तो like and subscribe, like button पे लात और सब्सक्राइब बटन पे मुक्का ज़रूर मार देना। Thank you so much for watching. अगले वीडियो मिलते हैं, बाय।